हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Raveena's kitchen में। आज मैं गर्मियों की स्पेशल बच्चों की फेवरेट ग्रेप्स आइसक्रीम की रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। सिर्फ तीन चीज़ों से बनाएंगे, बिना किसी कलर के बनाएंगे। बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगी इस रेसिपी को बनाने का। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे 300 ग्राम अंगूर का इस्तेमाल कर रही हूँ, काले वाले अंगूर, और इनको अच्छे से मैंने धो लिया है और धोकर हम इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे और एक दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट आपको नहीं बनाना है। आप चाहें तो इस तरीके के जो गोल वाले काले अंगूर होते हैं वो ले सकते हैं या फिर लंबे वाले काले अंगूर ले लेंगे और इनका पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट बना लिया है और एक पैन लेंगे, पैन में इसको डाल देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए पकाते जाएंगे। तो यहाँ पे पाँच चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं या फिर क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पाँच चम्मच चीनी डाल रही हूँ। तीन सौ ग्राम मैंने यहाँ पे अंगूर का इस्तेमाल किया है। जैसे जैसे हम इसको पकाएंगे इसका जो कलर है वो डार्क होता जाएगा। बिना किसी हम कलर के बना रहे हैं, नेचुरल कलर आएगा इसका अंगूर का। तो देखते जाइए, जैसे जैसे हम पकाएंगे इसका कलर एकदम डार्क हो जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकाते जाएंगे इसी तरीके से। तो देख सकते हैं इसका जो कलर है वो कलर चेंज हो रहा है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने जो पेस्ट बनाया था उसका कलर और अभी का कलर कितना दोनों में डिफरेंट है। तो इसका जो अंगूर का नेचुरल कलर है वो पूरी तरह से इस रेसिपी में आ चुका है पकाने के बाद। तो हमने किसी कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। जब आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे ना फ्रेंड्स, इसको आप जब अपने घर में खुद से बनाएंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि हमने किसी कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। जैसे जैसे मीडियम फ्लेम पे आप इसको पकाएंगे, इसका जो जूस है अंगूर का, जो इसमें पानी निकला था उसको पूरा सुखा लेना है हमें। तो इसका जो कलर है वो एकदम चेंज हो जाएगा। तो हमें किसी कलर का इस्तेमाल नहीं करना है और बहुत ही हेल्दी तरीके से हम इस रेसिपी को बनाएंगे, इस आइसक्रीम को। तो इसको हम ठंडा कर लेंगे। इसको ठंडा करके हम एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जिस तरीके की हम अंगूर की जैम बनाते हैं बिल्कुल उसका टेस्ट आएगा और एकदम उसी के फॉर्म में ये आ जाएगा। आप चाहे तो इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, बच्चों को ब्रेड पे लगा के दे सकते हैं। साथ ही हम इसमें एक कटोरी यहाँ पे मैं फ्रेश क्रीम इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप कप से मेजरमेंट करेंगे तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप लिया है। कटोरी से देखेंगे तो ये एक कटोरी भरकर मैंने यहाँ पे फ्रेश क्रीम डाल दिया। आप कोई भी ब्रांड की ले सकते हैं। क्रीम डालने के बाद आपको कंटिन्यू इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो हमारी क्रीम है, जो हमने पेस्ट बनाया अंगूर का, वो दोनों अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाए। ये देख सकते हैं हमारी क्रीम का कलर चेंज हो चुका है और इसी तरीके से हम दो से तीन मिनट के लिए इसको कंटिन्यू चलाकर इसको मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं ना फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे से मैंने यहाँ पे दो से तीन मिनट के लिए इसको मिक्स कर लिया है और इसका कलर देख के आपको पता चल चुका होगा, बिल्कुल भी हमने कलर का इस्तेमाल नहीं किया है, ये इसका नेचुरल कलर है। अब हम इसे फ्रिज में रखेंगे सेट करने के लिए। तो मेरे पास आइसक्रीम वाले मोल्ड नहीं थे तो इसीलिए मैं यहाँ पे चाय के जो कप आते हैं कागज़ के, उनका इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अगर आपके पास भी आइसक्रीम वाले मोल्ड नहीं है तो आप इस तरीके से कागज़ वाले कप का इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पे 300 ग्राम अंगूर लिए थे, डेढ़ कप यहाँ पे क्रीम ली थी। तो इतनी क्वांटिटी पे मैंने यहाँ पे डेढ़ कप आइसक्रीम बनाई है। तो मैं यहाँ पे बड़े वाले कप का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप छोटे कप लेंगे तो लगभग आपकी तीन कप आइसक्रीम बन जाएगी। सिल्वर फॉइल से इसको कवर कर देंगे। इस आइसक्रीम को सेट होने में कम से कम आठ से दस घंटे का टाइम लगता है। तो आप क्या करिए, इसको ओवरनाइट के लिए रख दीजिए। तो यहाँ पर मेरी आइसक्रीम अच्छे से सेट हो चुकी है। आठ से दस घंटे के बाद इसको रिमूव कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल आसानी से ये रिमूव हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, हल्का सा इसको आप कट कर लें और इस तरीके से निकाल सकते हैं, बिल्कुल भी इसका शेप नहीं बिगड़ेगा। ये देखिए, अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो बिल्कुल आसान है इसको निकालना, कोई भी निकाल सकता है। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल मार्केट स्टाइल में हम इसको कट करेंगे, एकदम रोल कट में। ये देखिए, जिस तरीके से मार्केट में मिलती है रोल कट आइसक्रीम, तो इसी तरीके से आपको कट कर लेना है। ये देखिए, मैं आपको फिर से कट करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, तो बहुत ही आसानी से ये कट हो जाएगा, एकदम ईजीली आप इसको कट कर सकते हैं। ये देखिए, क्योंकि हमने इसमें क्रीम का इस्तेमाल किया है तो हमारी जो आइसक्रीम है वो बहुत ही सॉफ्ट बनी है, बिल्कुल भी सख्त नहीं बनी है। फ्रेंड्स, आप इसका कलर देख सकते हैं, इसका टेक्सचर देख सकते हैं। कोई देखकर बोल ही नहीं सकता कि हमने इस आइसक्रीम को घर पर ही बनाया है। बिल्कुल मार्केट स्टाइल में और एकदम मार्केट के जैसी फ्लेवर वाली आइसक्रीम को हमने सिर्फ तीन चीज़ों से बनाया है और घर पर बिल्कुल आसान तरीके से आप जिसको भी आइसक्रीम बनाकर खिलाएंगे किसी को विश्वास ही नहीं होगा कि आपने ये खुद से बनाई है। फ्रेंड्स, यकीन मानिए, एक बार इस आइसक्रीम को आप जिसको भी बनाकर खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करने से बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे। फिर चाहे वो बच्चे हो या बड़े, सभी को ये आइसक्रीम बहुत ही पसंद आने वाली है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल क्रीमी और एकदम सॉफ्ट हमारी आइसक्रीम है, बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं जमे। आप देख सकते हैं ना कितनी जल्दी ये मेल्ट हो रही है। अगर इसमें आइस क्रिस्टल होते तो ये इतनी जल्दी मेल्ट नहीं होती। देख सकते हैं एकदम क्रीमी हमारी आइसक्रीम बनकर तैयार हुई है। तो बनाइए इसे, एंजॉय करिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को शेयर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.